Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए लास्ट वीडियो में हम लोगों ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का जो टॉपिक है स्टार्ट कर दिया था। तो हम लोगों ने पढ़ लिया था कि किस तरीके से 1707 ईस्वी से लेकर धीरे-धीरे आग जो है वो है भड़कती है और कहाँ पर जाकर रुकती है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में, ठीक है। तो मेरठ से ये कहानी जो है वह स्टार्ट होती है। rajasthan में यहाँ पर भी पहले से ही धीरे-धीरे हो रहा था क्रांति का आगाज और अब 28 मई अठारह सौ सत्तावन को नसीराबाद से ये क्रांति प्रारंभ हो जाती है। तो हम लोगों ने ये सब कुछ पढ़ लिया था, आप लोगों को समझ में आया होगा। यहाँ पर कोई भी फैक्ट जो है वो आपको ऐसा नहीं कराया जाएगा जो कि आपके एग्जाम में ना आए। ना ही वीडियो इतने बड़े होंगे, एक घंटे का या डेढ़ घंटे का, जिससे कि आप लोग बोर हो जाएं या पढ़ने में भी मजा ना आए। केवल उतना ही पढ़ेंगे जो कि आपके एग्जाम में काम आए, ठीक है। तो अब देखिए क्या होता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है वह प्रारंभ होने के समय rajasthan में अंग्रेज सैनिकों की छह छावनियां थीं, नसीराबाद, नीमच, देवली, ब्यावर, एरिनपुरा और खेरवाड़ा। और ये सभी छावनियों में लगभग पांच हजार जो है सैनिक थे, ठीक है। और किसी भी छावनी में कोई अंग्रेज सैनिक नहीं था, सभी भारतीय थे। यहाँ पर अंग्रेज कौन थे? जो ऑफिसर थे वो सभी अंग्रेज थे। तो जैसे ही मेरठ में क्रांति की जो सूचना है मिलती है, यहाँ rajasthan में जो बैठा हुआ था अजमेर में एजीजी, तो जैसे ही उसको प्राप्त होती है वह देसी रियासतों के जो राजा होते हैं, शासक होते हैं, उनको निर्देश भिजवा देते हैं कि यहाँ पर जो भी क्रांतिकारी आए तो उनको राज्यों में ना घुसने दें और यदि कोई शासक ऐसा करता है तो उसके लिए कार्रवाई की जाएगी। तो अब राजाओं के ऊपर तो हमेशा से दबाव ही बना रहा। तो अब यहाँ पर सबसे पहले नसीराबाद में क्रांति होती है 28 मई अठारह सौ सत्तावन को। तो उस समय क्या था कि यहाँ नसीराबाद में पंद्रहवीं और तीसवीं बंगाल इन्फेंट्री जो है वह कार्यरत थी और यहाँ पर जैसे ही मेरठ विद्रोह की सूचना मिलती है तो सैनिक जो है यहाँ भड़क जाते हैं कि जो भी मेरठ में कार्रवाई हो रही है चर्बी वाले कारतूस, तो वो क्यों हो रही है? भारतीय सैनिकों को कुचलने के लिए की जा रही है, उनके जो धर्म है उसको भ्रष्ट करने के लिए की जा रही है। तो यहाँ पर जो विद्रोह है वो स्टार्ट हो जाता है। पंद्रहवीं और तीसवीं बंगाल इन्फेंट्री यहाँ पर कार्यरत थी। मेरठ विद्रोह की जैसे ही सूचना मिलती है पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री ने क्रांति कर दी। सैनिकों ने तोपखाने पर सबसे पहले हमला किया। अब ये जो थी पंद्रहवीं और तीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री, ये क्या कर रही थी? अजमेर में जो भी शस्त्र वगैरह थे, अस्त्र शस्त्र, उन सबकी रक्षा ये करती थी। तो यहाँ पर जो एजी, एजीजी था उसने क्या सोचा कि ये क्रांति ना कर दें, इस वजह से इनको यहाँ से भेज दिया जाता है नसीराबाद, ठीक है? अजमेर से कहाँ भेज दिया जाता है? नसीराबाद भेज दिया जाता है। तो सैनिकों को ये सब पता चलता है कि जो अंग्रेज़ हैं वो हम पर विश्वास नहीं कर रहे हैं। तो इस वजह से भी क्रांति जो है वह यहाँ पर हो जाती है कि अंग्रेज़ जो हैं वह अपनी हर तरीके से मनमानी कर रहे हैं। तो सबसे पहले क्या करते हैं, पंद्रहवीं जो नेटिव इन्फेंट्री जो है वो क्या करती है, यहाँ पर जो तोपखाने रखे हुए थे वहाँ पर अपना अधिकार कर लेती है, जो उनकी रक्षा कर रही थी उन पर अधिकार कर लेती है। सारी जो छावनी होती है उसमें भगदड़ मच जाती है, सैनिक जो होते हैं वो पूरे शस्त्र जो है वो लूट लेते हैं। और यहाँ पर सैनिकों ने तोपखाने पर कब्जा कर लिया। मेजर स्पॉटिसवुड और कर्नल न्यूबरी, नाम याद रखना है, कर्नल न्यूबरी का बहुत एग्ज़ाम में पूछा गया है, इसकी हत्या कर देते हैं। सबसे पहला ऑफिसर जिसकी हत्या सैनिक करते हैं नसीराबाद में वो है कर्नल न्यूबरी, ठीक है। अब जो लेफ्टिनेंट लॉक और कप्तान हॉर्डी घायल हो जाते हैं और जो कुछ अंग्रेज़ अधिकारी थे, लगभग तीस जो अंग्रेज़ अधिकारी यहाँ पर थे, तो उनमें से दो घायल हो जाते हैं, दो हैं जो उनकी हत्या कर दी जाती है और ये भागकर नसीराबाद से ब्यावर में शरण लेते हैं। 18 जून अठारह सौ सत्तावन को क्रांतिकारी दिल्ली की तरफ़ रवाना होते हैं। इनका नारा था दिल्ली चलो। अब यहाँ से ये लोग दिल्ली की तरफ़ कूच कर जाते हैं। तो याद रखना है यहाँ पर क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जाएगा कि नसीराबाद में क्रांति कब स्टार्ट हुई, ठीक है, ये पूछा जाएगा। दूसरा पूछा जाएगा यहाँ पर किस बंगाल नेटिव इन्फेंट्री पंद्रहवीं या तीसवीं किसने यहाँ पर विद्रोह किया था, तो पंद्रहवीं नेटिव इन्फेंट्री ने यहाँ पर क्रांति स्टार्ट की थी, ठीक है, याद रखना है। यहाँ पर सबसे पहले जो अफसर जो जिसकी हत्या की गई थी उसका क्या नाम है, इस तरीके से आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जाएगा। अंग्रेज़ अधिकारी जो थे नसीराबाद से भागकर कहाँ शरण लेते हैं, ब्यावर में शरण लेते हैं। उसके बाद नीमच में क्रांति जो है तीन जून अठारह सौ सत्तावन ईस्वी को होती है। यहाँ पर जो शासक थे नीमच में स्वरूप सिंह थे, ठीक है, कौन थे? स्वरूप सिंह थे, जिन्होंने अंग्रेज़ों का साथ दिया था। और जो पॉलिटिकल एजेंट था वो था सावर्स। मोहम्मद अली बेग ने क्या किया, कर्नल अबॉट की हत्या कर दी और अंग्रेज़ों पर क्रांतिकारियों ने हमला करके बंधक बना लिया। तो मोहम्मद अली बेग ने सबसे पहले कर्नल अबॉट की हत्या कर दी और जो क्रांतिकारी थे उन्होंने अंग्रेज़ों पर हमला किया और उन्हें बंधक बना लिया। तो यहाँ के जो शासक हैं स्वरूप सिंह, इन्होंने अंग्रेज़ों को आज़ाद कराया और यहाँ जग मंदिर उदयपुर में शरण दी, ठीक है। अब यहाँ से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे पहले शासक कौन थे जिन्होंने अंग्रेज़ों को क्रांतिकारियों से मुक्त करा के जग मंदिर में शरण दी थी, तो कौन थे? तो वह थे स्वरूप सिंह। क्रांतिकारियों ने नीमच छावनी में आग लगा दी।
नीमच से शाहपुरा, उसके बाद ये नीमच से कहाँ पहुँचे? शाहपुरा पहुँचे और वहाँ के शासक ने भोजन और ठहरने की व्यवस्था की। मेरे द्वारा यहाँ पर कोई भी लाइन लिखी गई है, वो सभी लाइन इंपॉर्टेंट है, एक भी इग्नोर नहीं कर सकते हो। यहाँ पर एक एग्ज़ाम में ये पूछा जा चुका है कि वह कौन सी रियासत थी जिसने, वह सबसे छोटी रियासत जिसने क्रांतिकारियों का साथ दिया था, ठीक है? तो वह शाहपुरा थी सबसे छोटी रियासत जिसने क्या किया था? यहाँ के शासक ने अंग्रेज़ों का साथ न देकर क्रांतिकारियों का साथ दिया था। नीमच से क्रांतिकारी जैसे ही चले जाते हैं ए जी जी लॉरेंस के निर्देशन पर मेवाड़ की सेना लेकर कप्तान सावर्स नीमच आया। अब यहाँ से तो नीमच से शाहपुरा चले गए थे क्रांतिकारी और उसके बाद नीमच में कोई नहीं था। तो लॉरेंस क्या करता है कि निर्देश देता है कप्तान सावर्स को और वह नीमच आता है और दोबारा से नीमच पर अधिकार कर लेता है। नेक्स्ट देखिए एरिनपुरा की क्रांति। तो देखिए जैसे ही क्या होता है कि जो एरिनपुरा में जो भी जोधपुर की सैनिक टुकड़ी थी, इसको जब नसीराबाद में हुई क्रांति का पता लगता है, सूचना मिलती है, तो यहाँ 21 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को क्रांति का बिगुल बजा दिया जाता है। तो क्रांतिकारी क्या करते हैं, सबसे पहले जो एरिनपुरा स्टेशन है उसको लूट लेते हैं, ठीक है, और मारवाड़ के रास्ते दिल्ली की ओर रवाना हो जाते हैं। तो जब क्रांतिकारी देखिए पाली पहुँचते हैं तो वहाँ पर आउवा के जो ठाकुर कुशाल सिंह जो हैं वो इनकी सहायता करते हैं। तो वहाँ पर यहाँ जो है आउवा के जो शासक हैं कुशाल सिंह, तो इनका बहुत बड़ा रोल होता है एरिनपुरा की क्रांति में। रियासत के शासक कौन है यहाँ पर? तख्त सिंह है। जोधपुर के नेतृत्वकर्ता कौन है? शीतल प्रसाद है, मोती खां है, तिलक राम है। और इनका साथ किसने दिया? आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह ने साथ दिया था। यहाँ पर पॉलिटिकल एजेंट कौन है? मेक मैसन है। इस क्रांति को पुरवैये की क्रांति भी कहा जाता है, ठीक है। और इस क्रांति में चलो दिल्ली मारो फिरंगी का नारा दिया गया। और भारत में जो क्रांति हो रही थी अठारह सौ सत्तावन की, वहाँ पर नारा क्या था? दिल्ली चलो। और लेकिन यहाँ पर क्या है, तो ये वाला क्वेश्चन इस तरीके से एग्जाम में पूछा जा सकता है कि rajasthan में जो क्रांति हुई वहाँ पर जो एरिनपुरा में क्या नारा दिया गया था, तो आपको याद रहेगा दिल्ली चलो। लेकिन ये पूरा आपको याद रखना है, दिल्ली चलो नहीं, चलो दिल्ली मारो फिरंगी, ये पूरा नारा आप याद रखिएगा। और देखिए एरिनपुरा की जो क्रांति है इसे पुरवैये की क्रांति कहा जाता है, ये भी एग्जाम में पूछा जाएगा, याद रखना है। तो यहाँ तक कि देखिए यहाँ पर मेरे द्वारा जो भी एक एक पॉइंट लिखा गया है ये आपको अच्छे से याद रहने चाहिए। आप तीन बार पढ़ो, चार बार पढ़ो, कितनी भी बार पढ़ो, लेकिन ये आपको बहुत अच्छे से याद कर लेने हैं। जोधपुर के महाराजा तख्त सिंह ने अपनी सेना।
क्रांतिकारियों के विरुद्ध भेज दी। एरिनपुरा के सैनिकों की भेंट जो है वह खेरवा नामक स्थान पर आहवा के ठाकुर कुशाल सिंह से होती है। तो यहाँ पर तख्त सिंह जो है क्रांतिकारियों के विरुद्ध सेना भेजते हैं और वहीं पर ठाकुर कुशाल सिंह से जो है सैनिक हैं एरिनपुरा के जो हैं वह भेंट करते हैं खेरवा नामक स्थान पर। याद रखिएगा स्थान का नाम कि कहाँ पर कुशाल सिंह और जो सैनिक हैं उनकी भेंट होती है, तो वह खेरवा नामक स्थान पर होती है। अब दो युद्ध जो हैं इसके बाद आते हैं, एक है बिठौड़ा का युद्ध और दूसरा है चेलावासा का युद्ध, जिसे गोरे काले का युद्ध कहा जाता है। तो चलिए देखिए, बिठौड़ा का युद्ध जो है वह है, बिठौड़ा कहाँ है? पाली में है और यह युद्ध होता है 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को। याद रखना है किस किस के बीच में होता है। एक तरफ होते हैं ठाकुर कुशाल सिंह और क्रांतिकारी और वहीं दूसरी तरफ हैं जोधपुर के तख्त सिंह। ठीक है, तो ये इनके द्वारा जो है हमला किया जाता है, लेकिन यहाँ पर जीत हासिल करते हैं ठाकुर कुशाल सिंह और क्रांतिकारी। और इस संघर्ष में किलेदार जो अनार सिंह है वह मारा जाता है और सिंघवी कुशल राज जान बचाकर यहाँ से भाग जाता है। तो ये चीज देखकर जो है ए जी जी जो है वह क्या करता है, अब जब वह पहले तख्त सिंह को जो है बोलता है कि वह सैनिकों को एंटर ना करने दे जोधपुर में और उनको वहाँ से वह मार भगाए, लेकिन क्या होता है, उल्टा तख्त सिंह जो है वही हार जाते हैं। तो अब ये पैट्रिक लॉरेंस जो है यह खुद सेना लेकर आता है और एक तरफ यहाँ पर दोबारा से ठाकुर कुशाल सिंह और क्रांतिकारी और ए जी जी पैट्रिक लॉरेंस, उनके साथ पीए मेक मोशन और सेना सहित इनका जो है आक्रमण होता है और इसे चेलावासा का युद्ध या गोरे काले का युद्ध कहा जाता है, क्योंकि एक तरफ हैं गोरे और दूसरी तरफ भारतीय जिन्हें कहा गया काले। और ये युद्ध होता है 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को और यहाँ पर भी मात खानी पड़ती है पैट्रिक लॉरेंस को। अब क्या करते हैं कि इसमें भी हार जाता है पैट्रिक लॉरेंस और वहीं जो पीए होता है पॉलिटिकल एजेंट मेक मेसन, इसकी क्रांतिकारी गर्दन काट देते हैं और आउवा के किले के प्रवेश द्वार पर लटका देते हैं। यहाँ पर देखिए आउवा की जो देवी है कुशाल सिंह के द्वारा जो है इन देवी को बहुत माना जाता था। तो जो सुगाली माता है आउवा की देवी, जिनके 10 सिर और चौवन हाथ हैं, तो ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय की देवी मानी जाती हैं। तो बहुत ही बार ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में पूछा गया है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जो देवी है वो कौन है, सुगाली माता है। और एक बार तो ये भी क्वेश्चन आया था कि जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उस समय 10 और चौवन ये किससे संबंधित हैं? अब बच्चे थे परेशान क्योंकि इतना बारीकी से क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो यहाँ पर 10 और चौवन किससे संबंधित है? आहवा की देवी सुगाली माता से संबंधित है, जो कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय देवी थी। 20 जनवरी अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में अब होम्स के नेतृत्व में आहवा पर आक्रमण किया जाता है। आहवा के ठाकुर कुशाल सिंह जो हैं अब यहाँ पर नहीं टिक पाते हैं, तो सलूम्बर के सामंत के यहाँ पर शरण लेते हैं। कहाँ जाते हैं? सलूम्बर के सावंत के यहाँ पर। तो पैट्रिक लॉरेंस जो है वह हार जाता है, तो उसके बाद वह होम्स के नेतृत्व में है एक सेना आती है और कुशाल सिंह और क्रांतिकारियों पर जो भारी पड़ती है, कुशाल सिंह यहाँ से सलूम्बर के सामंत के यहाँ शरण ले लेते हैं। कुशाल सिंह के आहवा से जाते ही ब्रिटिश फौज ने दोबारा से आहवा के किले पर अधिकार कर लिया जाता है। 1860 ईस्वी में नीमच में कुशाल सिंह ने आत्मसमर्पण किया। कुशाल सिंह पर राजद्रोह का आरोप लगाया गया, ठीक है। टेलर आयोग आता है, इन पर कार्रवाई की जाती है, लेकिन यहाँ पर कुशाल सिंह निर्दोष साबित होते हैं और उन्हें यहाँ से बरी कर दिया जाता है। उसके बाद देखिए कोटा में क्रांति, ठीक है। अब आपको पता है कि कोटा जो है वह छावनी नहीं थी उस वक्त, यहाँ पर जो है क्रांति जो है वो करते हैं यहाँ की आम जनता, ठीक है। इसीलिए इसे जन आंदोलन कहा जाता है। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप बताइएगा कि कोटा में क्रांति हुई थी वो क्रांतिकारियों के द्वारा ना होकर यहाँ की आम जनता ने प्रारंभ कर दी थी, ठीक है। क्रांति के यहाँ नेतृत्व करता थे जय दयाल और मैराव खां, और यहाँ क्रांति होती है 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को। तो क्या होता है कि जो यहाँ का पीए होता है मेजर बर्टन, वो क्या करता है, रियासत के शासक राम सिंह सेकंड को कहता है कि यहाँ पर जो ऑफिसर हैं यहाँ पर वो क्या कर रहे हैं, वो वफादार नहीं है, वो अंग्रेजों के अगेंस्ट काम कर रहे हैं। तो राम सिंह सेकंड आप क्या करो कि इन लोगों को उनके पदों से हटा दो, ठीक है। तो अब जब ये चीज जो है ये लोग सुनेंगे तो क्रांति तो भड़केगी ही, क्योंकि बाकी जो भी देश में हो रहा था, rajasthan में हो रहा था, उससे कोई भी अज्ञान नहीं था, सभी को उस चीज के बारे में नॉलेज थी। तो वो समझ रहे थे कि अंग्रेज जो है वह क्या करना चाहते हैं। तो इसीलिए क्या किया कि इन लोगों ने जो मेजर बर्टन था उसे बदला लेने की सोची। यहाँ क्रांति होती है धनतेरस के दिन। कोटा में कोई छावनी नहीं थी, वहाँ की जो जनता है उसी ने विद्रोह किया था, इसीलिए यह एक जन आंदोलन कहा जाता है। सबसे पहले ये क्या करते हैं कि मेजर बर्टन और उसके दो पुत्र, उसके साथ ही डॉक्टर सैडलर की हत्या कर देते हैं। तो सबसे पहले पीए की हत्या कर दी जाती है, उसके दोनों बेटों की हत्या कर दी जाती है। नारायण और भवानी ने क्या किया कि मेजर बर्टन जो है इसकी गर्दन काटकर उसे पूरे कोटा में घुमाया।
कोटा के शासक राम सिंह सेकंड को जनता ने ही नजरबंद कर दिया। तो जो महराव थे, वो अपने ही महल में एक प्रकार से क्या हो गए थे, कैद हो गए थे। और यहाँ तक कि जो राम सिंह सेकंड थे, उनको जो क्रांतिकारी थे, उन्होंने क्या किया, जो भी, जिन्होंने भी क्रांति की थी, उन्होंने महराव को कहा कि एक संधि पत्र जो है उस पर साइन करें, उन्हें विवश कर दिया और जिसमें ये लिखा कि जो मेजर बर्टन है और उसके पुत्रों की हत्या जो है, वह स्वयं राम सिंह सेकंड ने की है, ठीक है? 22 मार्च अठारह को नसीराबाद से जनरल रॉबर्ट्स की सेना आई और उसने कोटा शहर को यहाँ क्रांतिकारियों से मुक्त करवाया। करौली के शासक मदन पाल द्वारा अंग्रेज़ों की सहायता कर क्रांति का दमन किया जाता है। तो करौली के किस शासक ने अंग्रेज़ों की सहायता की? मदन पाल ने सहायता की। जयदयाल को गिरफ़्तार करके तोप से उड़ा दिया जाता है। अठारह की क्रांति के जो भामाशाह हैं, वो rajasthan के यानी पहले शहीद जो हैं, वह अमरचंद बाटिया हैं, जो कि एक व्यापारी थे। तो इनका नाम भी एग्ज़ाम में पूछा जा सकता है कि अठारह की क्रांति के समय जो भामाशाह हैं, वो कौन है? क्रांति के भामाशाह अमरचंद बाटिया, ठीक है? अब इसके क्या परिणाम निकलते हैं? तो अठारह में रानी विक्टोरिया का इलाहाबाद दरबार आयोजित किया गया। तो जो अगस्त अठारह ईस्वी तक समस्त भारत में विद्रोह जो है कुचल दिया गया और नवंबर अठारह में जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसने भारत का शासन जो है वह ब्रिटिश क्राउन, ब्रिटिश ताज को सौंप दिया। क्योंकि अब ये भी ऐसा सोचने लगे थे कि अंग्रेज़ जो हैं जिस तरीके से भारत कुछ को अपने कब्जे में ले रहे हैं, कल को हमारी स्थिति भी ऐसी हो सकती है, तो वहीं पर कंपनी ने भारत का जो शासन था ब्रिटिश ताज को सौंप दिया। और गवर्नर जनरल जो अभी तक यहाँ बनते आ रहे थे उनके स्थान पर वायसराय पद नियुक्त कर दिया। तो अठारह की क्रांति के समय जो गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड कैनिंग, ठीक है। तो ये अंतिम गवर्नर जनरल थे और वहीं पर इनके स्थान पर वायसराय पद नियुक्त किया। तो प्रथम वायसराय जो है वह भी कौन रहे? लॉर्ड कैनिंग रहे, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना है, अंतिम गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग है, वहीं पर वायसराय पद नियुक्त हो गया तो गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग ही रहे। तो इस तरीके से अठारह की क्रांति का आपका ये टॉपिक होता है कंप्लीट, आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। इसको आप बार-बार दोहरान करिए जिससे कि आप लोगों को ये चीज़ें याद हो जाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.